दोस्तों एक्सेल में काफ़ी सारी ऐसी इन्फॉर्मेशंस या फॉर्मेट्स होते हैं जिनको हम बार बार रिपीटेडली यूज़ करते हैं। एक ही डेटा को बार बार हमें बनाना पड़ता है, चाहे उसको वीकली यूज़ करना, मंथली करना या ईयरली करना। तो एक ही इन्फॉर्मेशन को हमें कई कई बार बनाना पड़ता है जिसमें हमारा घंटों का टाइम वेस्ट होता है। लेकिन अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो आज के बाद आपका जो घंटों का काम है वो कुछ ही मिनटों में कंप्लीट होगा और साथ ही आप जान पाएंगे एक्सेल के ज़बरदस्त फीचर के बारे में जिसका नाम है macros. जी हाँ दोस्तों, एक्सेल के बारे में आप macro की कंप्लीट डिटेल इस वीडियो में जानेंगे, वो भी एक्सेल की वीबीए कोडिंग जाने बिना। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल होने वाला। वीडियो को कर दीजिए अभी से लाइक और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो जानकारी के लिए वीडियो शुरू करते हैं। तो macro बनाने से पहले सबसे पहले नई वर्कशीट ओपन कर लेते हैं और macro हमेशा स्टार्टिंग में बनाया जाता है, यानी जब भी आपको कोई फॉर्मेट इंफॉर्मेशन डेटा बनाना हो तो फर्स्ट टाइम आप macro बनाइए ताकि इन फ्यूचर आपको वो इन्फॉर्मेशन बार बार नहीं बनानी पड़े। तो macro बनाने के लिए आप यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन से भी बना सकते हैं या फिर डेवलपर ऑप्शन के जस्ट पास में जो व्यू टैब है वहाँ पे भी आपको macro का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पे तीन ऑप्शन दिखेंगे। व्यू macro यानी पहले से बने हुए macro को हम देख सकते हैं। सेकंड है record macro, यहाँ से हम record macro करेंगे जिसके अंदर सबसे पहले आपको macro का नेम देना है, यानी कौन से नेम से आप macro बना रहे हो। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हम दिसंबर सेल्स के नाम से एक macro बनाते हैं, कोई भी नाम दे सकते हैं आप इसे। और नेक्स्ट लेना है आपको शॉर्टकट की, यानी कौन सी शॉर्टकट की से आप macro को रन या ओपन कर पाओगे। तो एग्जांपल के लिए यहाँ पे हम स्मॉल एन ले लेते हैं जिससे हमारी शॉर्टकट की बनेगी कंट्रोल प्लस एन, और अगर आप कैपिटल एन करेंगे तो आपकी शॉर्टकट की बनेगी control plus shift plus N. तो इजी यूज़ के लिए हम स्मॉल एन ही लेते हैं। उससे नीचे आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, यानी आप macro को कहाँ कहाँ यूज करना चाहते हैं। अगर इसी वर्कबुक में करना चाहते हैं तो दिस वर्कबुक सेलेक्ट करें, नई वर्कबुक में करना चाहते हैं तो न्यू वर्कबुक, और अगर आप हर जगह इस macro को यूज़ करना चाहते हैं, चाहे पुरानी वर्कबुक हो नई हो कैसी भी, तो आपको पर्सनल macro वर्कबुक यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद आपको डिस्क्रिप्शन में कोई भी डिटेल डाल देनी है, जैसे हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं दिसंबर सेल्स डाटा और ओके कर देंगे। तो अब आप एक्सेल के लेफ्ट कॉर्नर में देखेंगे कि यहाँ पे रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ रहा है, यानी आपका macro जो है वो रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पे जो भी काम करेंगे वो एक रिकॉर्डिंग बन जाएगी और उसको हम बार बार इजीली तरीके से यूज़ कर पाएंगे। तो सबसे पहले इसको एक छोटे से एग्जाम्पल से समझेंगे। हम यहाँ पे एग्जाम्पल बना लेते हैं जिसमें डेट डाल दी एक दिसंबर 2023 और फॉर्मेट बना लेते हैं जिसके अंदर सेल्स आईडी ले ली, item name, quantity, price, amount, और इनके ऊपर बॉर्डर अप्लाई कर देते हैं। हेडिंग का हम यहाँ पे कलर दे देते हैं बैकग्राउंड में येलो, ताकि हमें अच्छा सा फॉर्मेट मिल सके। उसके बाद यहाँ पे सेल्स आईडी डाल देते हैं, उसमें हमने एक हज़ार एक से एक हज़ार नौ दस जितनी भी है ले सकते हैं। फिर आइटम ने ले ले लिया यहाँ पे A B C D E F G H I, ये आइटम नेम्स हो गए। क्वांटिटी और प्राइस जो है हम यहाँ पे इम्प्टी छोड़ देते हैं, तो क्योंकि ये हर महीने में अलग अलग फिल किए जाएंगे, और इनके ऊपर फॉर्मूला लगा देते हैं टोटल के लिए। तो जो टोटल है वो आएगा प्राइस को क्वांटिटी से मल्टीप्लाई करने के बाद, तो ऑटोमेटिक वहाँ पे ऐड हो जाएगा जैसे ही आप प्राइस डालोगे।
नीचे यहाँ पे ले लेते हैं ग्रांड टोटल का, जिसमें सबसे पहले हम यहाँ पे क्वांटिटी का टोटल लेंगे कि कितनी क्वांटिटी सेल हुई है इस मंथ के अंदर। तो यहाँ पे सम का फॉर्मूला यूज़ करते हैं ताकि ऊपर जो भी वैल्यू टाइप करें तो नीचे यहाँ पे ऑटोमेटिक टोटल आ जाए। वैसे ही ऊपर वाले टोटल का यहाँ पे शो कर देगा। नेक्स्ट हमने यहाँ पे इसका बैकग्राउंड ब्लैक करके और कलर जो है टेक्स्ट का वाइट कर दिया ताकि हाईलाइट हमें दिखता रहे। उसके बाद जैसे ही हम एक तारीख के सेल्स में डेटा डालेंगे, जैसे क्वांटिटी में चार डाल दिया और प्राइस चार सौ निन्यानवे, तो अमाउंट देखो ऑटोमेटिकली यहाँ पे फिल हो गया और नीचे ग्रांड टोटल में भी वैल्यूज़ ऐड हो गई है। तो ये macro के अंदर हमने एक फॉर्मेट बना लिया है जिसको हम हर दिन जो है एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख ऐसे पूरे महीने हम इसी फॉर्मेट को यूज़ करेंगे। और जो फॉर्मेट का यूज करने वाले का नेम है वो है अजय कुमार, और ये हर दिन अलग-अलग कैंडिडेट भी हो सकता है। दो तारीख को ये दूसरा कैंडिडेट भी यहाँ पे आ सकता है, अजय की जगह विजय भी आ सकता है। तो ये डेटा हमने एग्जाम्पल के लिए बना लिया। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पे सीट का नाम चेंज कर देते हैं एक बारह के नाम से, दूसरी सीट का नाम दे देते हैं दो बारह, यानी दो तारीख बारहवां महीना दिसंबर। यहाँ पे तीन चार पाँच, यहाँ से एग्जाम्पल के लिए हमने एक से तीस तारीख का डेटा बनाना है तो यहाँ पर हम हाँ एक से लेके दस तक की सीट बना देते हैं, जिसका नाम हमने चेंज कर दिया डे के नाम से, तारीख के नाम से। एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, यहाँ दस तक हम सीट्स बना लेते हैं और उनका नाम यहाँ पे चेंज कर देते हैं एक से लेके दस तक का। आप जितनी चाहो सीट ऐड कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हम टेन सीट यूज़ कर रहे हैं। तो सबसे पहले जैसे सीट वन में हमने जो फॉर्मेट बनाया है उसको हमें हर सीट में एज इट इज़ रखना है, केवल यहाँ पे क्वांटिटी और प्राइस ऐड होगी, बाकी वही डेटा रहेगा, वही फॉर्मेट रहेगा और नीचे कैंडिडेट नेम चेंज होगा। अब यहाँ पे हम macro को स्टॉप कर देते हैं। तो अब आप देखेंगे आपका जो macro है वो रिकॉर्ड हो चुका है। और macro को यूज़ करने के लिए क्या करना, macro की शॉर्टकट की यूज़ करनी है जो हमने रिकॉर्ड करते टाइम बनाई थी, यानी हमने कंट्रोल एन के नाम से शॉर्टकट की बनाई थी। तो सीट टू में जाएंगे, जैसे ही कंट्रोल एन प्रेस किया तो वो सीट वन का format as it is sheet two के अंदर आ गया, यानी दो तारीख वाली सीट के अंदर पेस्ट हो गया। और ऐसा होने से हमें क्या होगा, दो तारीख को जो डेटा रेडी करना फॉर्मेट एज इट इज़ हमें मिल गया। कंट्रोल एन प्रेस करते हैं, केवल डे या तारीख का नाम चेंज करेंगे दो दिसंबर, और यहाँ पे क्वांटिटी प्राइस वैल्यू जो भी होगी वो ऐड करेंगे और ऑटोमेटिक हमारा डेटा क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पे कैंडिडेट का नेम चेंज अजय की जगह सुरेश करना तो सुरेश कर दिया। तो इस तरीके से दो तारीख में हमने फटाफट फॉर्मेट एक ही बार बनाया, लेकिन उसको डे टू डे यानी हर दिन एक एक सेकंड में हम उस फॉर्मेट को यूज़ कर पाएंगे बिना बार बार फॉर्मेट बनाए। अब आप ऐसे ही तीन तारीख को चार तारीख को कंट्रोल एन प्रेस करते जाइए और आपके सामने format as it is repeat हो जाएगा। लेकिन आप देखेंगे यहाँ पे एरर दिखा रहा है छोटा सा बार बार। ये एरर इसलिए दिखा रहा है क्योंकि macro रिकॉर्ड करते टाइम हमारे सीट का नाम यहाँ पे सीट वन था और बाद में हमने इसका नाम चेंज कर दिया, यानी सीट वन की जगह एक बारह, दो बारह, तीन बारह कर दिया, इसलिए ये छोटा सा एरर आ रहा है। बाकी हम एक से लेकर दस तक यहाँ पे macro को हमने यहाँ पे रिपीट कर दिया कंट्रोल एंड शॉर्टकट की का यूज़ करते हुए।
तो यहाँ पे हल्का जो भी चेंज होगा क्वांटिटी का वो यहाँ पे एडिट कर पाएंगे और चाहे एक सीट हो या एक हज़ार सीट सभी के अंदर macro यूज़ कर देंगे और इससे हमारा जो घंटों का काम था वो यहाँ पे मिनटों के अंदर हो जाएंगे। लेकिन आपके मन में ये क्वेश्चन आएगा कि आपके ये चीज़ तो कॉपी पेस्ट करके भी कर सकते थे, लेकिन कॉपी पेस्ट के अंदर सही तरीके से फॉर्मेटिंग कॉपी पेस्ट नहीं होती है, उसके अंदर काफ़ी सारे करेक्शंस हो जाते हैं, काफ़ी सारी फॉर्मेटिंग बिगड़ जाती है। इसलिए अगर आप macro का यूज़ करेंगे तो macro के अंदर आपका as it is format repeat होगा, जहां आपका एक परसेंट भी फॉर्मेटिंग सेट करने की ज़रूरत नहीं है। केवल एक बार फॉर्मेट बनाओ, डेटा बनाओ और बार बार यूज़ करो। तो, तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। तो वीडियो में कमेंट जरूर करें, साथ ही चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।